बच्चो हमारी शरीर को स्वस्त रखने के लिए नीमित दिन्चरय का होना बहुत ही आवशक है जिसमें आपको जल्दी सोना चाहिए जल्दी उठना चाहिए साथ ही नीमित व्यायाम भी करना चाहिए और अच्छा भोजन खाना भी बहुत जरूरी होता है अच्छा बच्चो अच्छा भोजन का क्या मतलब है अच्छा भोजन मतलब संतुलिताहार ऐसा हार जिसमें सभी पोशक्तत्व जैसे की प्रोटीन्स, विटामिन्स, कार्भोहाइडरेट, मिनरल्स, वसा इत्याधी शामिल होते हैं तो बच्चो आईए आज हम ऐसे ही कुछ भोज़बदार्तों पर परिक्षन करते हैं और पता करते हैं कि इनमें कौन-कौन से पोशक्तत्व उपस्तित है तो सबसे पहले हम वसा परिक्षन करेंगे जिसके लिए यहाँ पर मैंने पैट्रे डिश में काजू, बादाम और मुंगफल्ली को लिया है और साथ ही तीन कागज के टुकडे लिये हैं जिस पर मैंने काजू, बादाम, मुंगफल्ली पहले से लिख कर रखा है हम एक एक करके इस कागज पर इसको रगडते हैं हलके हाथ से हमें रगडना है देखे इस प्रकार से रगडने के बाद आपको दिखाई देगा इसी प्रकार से हम बादाम को भी इस कागज के टुकडे पर हलके हाथों से रगडेंगे जो कुछ इस प्रकार से दिखेगा इसी प्रकार से हम मुंगफलनी के दाने को भी इस कागज के टुकडे पर हलके हातों से रगडेंगे देखे इस प्रकार से ये दिखाई दे रहा है अब इसे हम थोड़े देर के लिए सूखने देंगे और सूखने के बाद इसको हम लाइट में देखेंगे इस प्रकार से जब हमने काजू को इस कागज पर रगड़ा तो कुछ इस प्रकार से ये दिखाई दे रहा है और आप अगर इसको छूएंगे तो छूने में हमको चिकना लग रहा है और साथ ही इस पर लाइट अगर आप डालते हैं तो यह हमें अलप पारदर्शक दिखाई देगा बादाम को हमने इस कागज पर रगड़ा था ये भी हमें अलप पारदर्शक दिखाई दे रहा है इसी प्रकार से मुंग फली के कागज के टुकड़े को अगर आप देखते हैं तो इसको रगड़ने के बाद इसमें भी अलप पारदर्शक दिखाई दे रहा है अब बच्चों हम प्रोटीन का परिक्षन करेंगे तो जिस भी पदार्थ का परिक्षन करना है उसे हम लेंगे जैसे यहाँ पर मैंने दूद लिया है इसकी जगे आप कोई ठोस पदार्थ भी ले सकते हैं लेकिन उसे आपको पीस कर उसका विल्यन बनाना होगा साथ ही हमें प्रोटीन परिक्षन के लिए सोडियम हाइड्रॉकसाइट की जरुवत होगी और कॉपर सलफेट या जिसको हम नीला थोता कहते हैं इसकी भी आवशकता हमें होगी तो सबसे पहले हम एक परकनली लेते हैं और इस परकनली में ड्रॉपर की सहायता से थोड़ा सा दूद लेंगे अब इस दूद में दो बूद कॉपर सलफेट की डालेंगे और दस बूद सोडियम हाइड्रॉकसाइट की इसमें डालेंगे तो बच्चो आप देख सकते हैं कि दूद का जो रंग है वो बैंगनी हो गया है इसका मतलब दूद में प्रोटीन उपस्तित है बच्चो अब हम स्टार्ज परेक्षन करेंगे स्टार्ज परेक्षन करने के लिए यहाँ पर मैंने आलू लिया है आलू के जगे आप चावल या फिर गेहू का आठा भी ले सकते हैं तो सबसे पहले मैं इस चाकू की साहता से आलू के छोटे-छोटे टुकडे कर लूँगे और आलू के छोटे-छोटे टुकडो को इस परक नली में डालना है इस प्रकार से हमने आलू के छोटे-छोटे टुकडे करकर परक नली में डाल दिया थोड़ा से इसमें हम पानी डाल देंगे अब इसमें हम आयोडीन बिलियन की कुछ बूंदे डालेंगे तीन से चार बूंदे इसमें हम डालेंगे और तो आप देख सकते हैं कि इसका जो रंग है वो काला नीला या गहरा नीला हो गया है इसका मतलब यह है कि आलू में स्टार्ज उपस्तित है जिसे हम मंड माड भी कहते हैं तो इस प्रकार बच्चों हमने तीनों परिक्षन करके देखें प्रोटीन वसा और मंड परिक्षन तो इस प्रकार हम कह सकते हैं कि जो बादाम, काजू या मूंख फल्ली हम खाते हैं उसमें वसा उपस्तित है और जो दूद हम पीते हैं उसमें प्रोटीन की मात्र उपस्तित होती है और साथ ही आलू इसमें स्टार्चो पस्तित होता है तो इस प्रकार से आप अन्यभोज पदार्तों पर भी ये परिक्षन करके देख सकते हैं